STUDIO traders, Havells को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमें एक शॉर्ट पोजीशन बनानी है और प्राइस देखिए जिस लेवल पर इस वक्त है, 915 की कैंडल के नीचे प्राइस सपोर्ट ले रहा है। एक्सपेक्टेशन इस तरह की है कि अगर प्राइस ने हमारी स्विंग को नीचे की तरफ तोड़ा, बारह सौ पचास रुपये का लेवल है ये, यहाँ अगर इसके नीचे तोड़ता तो अच्छा मूव दिखेगा। तो यहाँ पर हम एक ऑर्डर लगाएंगे इसके अंदर हैवेल्स में कुछ छः सौ पचास, छः सौ सत्तर क्वान्टिटी का ऑर्डर मारेंगे। तो ठीक है, एक ऑर्डर हमें इसके अंदर लगाना होगा अपना, क्योंकि अगर ये गिरा ना तो काफ़ी अच्छा गिर जाएगा। छः सौ सत्तर, six seven zero, okay six seven zero, बारह सौ उनचास अस्सी चल रहा है अभी, बारह सौ पचास ठीक है, ग्यारह बारह सौ पचास सही है, बारह सौ पचास, ओके। ट्वेंटी थ्री क्वान्टिटीज़ एग्जीक्यूटेड हैं। सो <clears throat> डेढ़ डेढ़ परसेंट का भी अगर हमें मूव इसके अंदर मिलता है ना हैवेल्स के अंदर, तो अच्छा खासा प्रॉफिट इसके अंदर देखने को मिलेगा। अभी सारी चीज़ें देखेंगे, हैवेल्स को हमने सिलेक्ट क्यों किया, हैवेल्स के अंदर एंट्री के पॉइंट्स अपने एक्सप्लेन किए जाएंगे, stop loss, target, day time frame की रीडिंग क्या होगी, सारी चीज़ें वन बाय वन हम क्लियर करेंगे आप लोगों के सामने। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कर दीजिएगा, नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, एंड अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी पूरी क्वान्टिटीज़ नहीं मिली हम लोगों को, फिफ्टी थ्री क्वान्टिटीज़ ही मिली हैं। हम्म, सारी क्वांटिटीज़ मिले तो मज़ा आए फिर, क्योंकि मूव तो मूव गिरेगा। ये प्राइस एक्शन ऐसे देख रहे हैं ना, हैवेल्स के अंदर अभी नेगेटिव न्यूज़ेस भी सारी क्वांटिटीज़ हो गई। चलिए चलिए ठीक है, तो इसके अंदर मूव हो जाने देते हैं, ठीक ठाक मूव होता है, अच्छा खासा प्रॉफिट दिखाता है तो वापस हम आपको इन्फॉर्म करते हैं। एक एक लॉजिक समझने की इसकी कोशिश करेंगे कि क्यों ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया और ओवरऑल अपनी एनालिसिस क्या रही है हैवेल्स को लेकर के। सो thanks and कुछ डिसेंट सा प्रॉफिट दिखता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। हैवेल्स ने एज एक्सपेक्टेड काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको डाउन साइड की तरफ दिखाया है। हालांकि मॉर्निंग में ये जो वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ था, इससे ज़्यादा की वॉल्यूम के ब्रेकआउट के एक्सपेक्टेशन हमें इस वाली वॉल्यूम के पास में थे, because price जिस स्पीड से नीचे की तरफ गिरा है और जिस लेवल से गिरा है, मे भी हो सकता है प्राइस में जो वॉल्यूम्स हैं वो अभी नहीं आए हैं, तो हो सकता है थोड़ी देर के बाद आए। ये भी कहना गलत नहीं होगा कि इस वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो जाएगा, हो सकता है कि ब्रेकआउट ना भी हो, because बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है। जब आप पिछले डाटा के साथ इसको कंपेयर करोगे तो काफ़ी दिनों के बाद इतनी वॉल्यूम आई है। कल भी हमने हैवेल्स को अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर किया था, बारह सौ सड़सठ, ये जो अप साइड का आप लेवल देख रहे हो, एग्जैक्ट हमने यहीं से इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग के लिए बोला था, और यहाँ जहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ पलटा है ना, यहीं पर हमने एग्जिट भी बोल दिया था। सो एक परफेक्ट एंट्री यहाँ पर, और इसके बाद में इस जगह पर हमने यहाँ पर एग्जिट करवा दी थी। आज भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है एंड आज इस वाले लेवल पर हमें प्रॉपर एक सेटअप नहीं मिला बारह सौ सड़सठ रुपये के आसपास में। सो हमने क्या किया कि प्राइस के ये जो स्विंग्स बने ना, इस वाले स्विंग के पास में जब प्राइस हमारा कंफर्म कर रहा है हमें, ये यहाँ पर जो सपोर्ट एरियाज बन रहे हैं, हमने इस जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। और स्टॉप लॉस भी जो हमने रखे हैं, स्टॉप लॉस का एरिया मेरा बारह सौ पचपन पचास या बारह सौ, रेड बुक ही ओपन कर लेते हैं, एस्प्रेसो।
एस्प्रेसो एस्प्रेसो लॉगिन, इसके अंदर लॉगिन कर चुके हैं हम लोग। Position book, position book, position book में देखिए ओवरऑल जो इस वक्त का अपना प्रॉफिट चल रहा है ग्यारह हज़ार तीन सौ नब्बे के अराउंड हम प्रॉफिट में बने हुए हैं। करीब पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का प्रॉफिट में दिख रहा था। ऑर्डर बुक में जाएंगे, स्टॉप लॉस ऑर्डर हमें यहाँ से लेना है पंद्रह सौ तिरपन रुपये पचास पैसे। ओके, पंद्रह सौ तिरपन रुपये पचास पैसे। पोजीशन बुक ग्यारह सौ पंद्रह सौ तिरपन रुपये पचास पैसे, बारह सौ तिरपन पेस्ट बारह तिरपन पचास। ओके, ये हमारा स्टॉप लॉस का एरिया है। कुछ नहीं है, जस्ट ये वाला जो अपना स्विंग एरिया है ना, यहाँ पर जो पॉइंट्स बने हुए हैं तो इस जगह पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया है। नीचे की तरफ अपनी एंट्री है। ये जिस कैंडल के अंदर जो वॉल्यूम आप देख रहे हो ना, काफ़ी कुछ इंडिकेट ये कर रही है, क्योंकि प्राइस कंटिन्यूएशन में कई दिनों से हमारा गिर भी रहा है। अभी हमने बताया ना कि कल भी ग्रुप में हमने शेयर किया था और आज भी हमने इसको ट्रेड किया। तो क्या रीज़न है कि दो दिन से हम लोग हेवल्स को ही देख रहे हैं। अभी भी देखिए प्रॉफिट्स इंक्रीज हुए होंगे, बारह हज़ार, बारह हज़ार सा-, बारह, बारह, बारह हज़ार सात सौ तीस के अराउंड चल रहा है। ठीक है, देखिए डे टाइम फ्रेम पर हम हेवल्स के अंदर कुछ एक चीज़ें आपको दिखाएंगे, उसको थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। बट जस्ट एक माइंडसेट आप ये बना करके रखिए, कोई भी स्टॉक जब आपको ट्रेड करना है तो एक प्रॉपर आपका प्राइस स्ट्रक्चर होना चाहिए। देखिए प्राइस एक्शन के लिए ये बोला जाता है, हो सकता है मेरे लिए कोई और प्राइस एक्शन हो, आपके लिए कोई और प्राइस एक्शन हो। इस बात को समझ लेना भी ज़रूरी है। मेरे लिए कोई और प्राइस एक्शन और आपके लिए कोई और प्राइस एक्शन, इसका मतलब क्या होता है? हो सकता है जब हम ट्रेड कर रहे हों तो किसी एक चार्ट के स्ट्रक्चर को देखते हुए या प्राइस एक्शन को देखते, देखते हुए हमें वो चार्ट इजी लगे। इजी का मतलब हमारी अंडरस्टैंडिंग उस प्राइस एक्शन के साथ अच्छे से बन जाए, और हो सकता है आपकी अंडरस्टैंडिंग उस प्राइस एक्शन के साथ अच्छे से ना बने। जस्ट अपोजिट कर दें, हो सकता है कोई प्राइस स्ट्रक्चर आपके साथ अंडरस्टैंडिंग बड़े अच्छी तरह से बना ले या आप उसको देख करके समझ जाओ और हमें वो अच्छा ना लगे। ऐसा होगा, हर फील्ड में होता है और मार्केट में भी सेम चीज़ें ही वर्क करती हैं। तो इसीलिए आप अपना प्राइस एक्शन ढूंढने की कोशिश करते रहा करो हमेशा, वो प्राइस स्ट्रक्चर जिस पर आपको सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाए। एक प्राइस स्ट्रक्चर आपके लिए ऐसा बना हुआ है जो सिर्फ आपके लिए है, आपको वो देखना होगा। दूसरा कैसे ट्रेड कर रहा है, अरे इसने कैसे ट्रेड कर लिया, इसने बीस हज़ार का प्रॉफिट कैसे निकाल लिया, या फिर इसने डेढ़ लाख का प्रॉफिट, ये सब ये, ये लोग निकाल ले रहे हैं, हम क्यों नहीं निकाल पा रहे हैं। फोकस शिफ्ट हो गया है बड़े प्रॉफिट्स पर। वो प्रॉफिट्स बन कैसे रहे हैं? हो सकता है वो जो बड़े प्रॉफिट्स निकाल रहा है उसने कोई ना कोई ऐसा एक प्राइस एक्शन अपने लिए बना रखा हो कि जब वो मार्केट में देखता है उसको कॉन्फिडेंस आता है, वो ज़्यादा क्वांटिटी के साथ काम कर देता है। वैसे ही तो मार्केट हमारे लिए चल रही है, वैसे ही आपके लिए भी चल रही है, वैसे ही दूसरे के लिए भी चल रही है। हो सकता है सामने वाला पंद्रह सौ, दो हज़ार क्वांटिटी मार दे, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस ही ना आए उसके अंदर।
तो फ़र्क यहाँ पर सिर्फ कॉन्फिडेंस का है। और ये पूरा कैसे होगा? जब आपका अपना प्राइस एक्शन बना होगा, जब आपके अपने स्ट्रक्चर्स होंगे बने, है ना, तभी हम लोग काम करेंगे। जैसे कि एक सिंपल सा प्राइस एक्शन हम आपको बताते हैं। एक सपोर्ट एरिया है, ट्रेड करने के लिए class में हम अक्सर बताते हैं और इस स्ट्रक्चर की हम एक्सरसाइज भी करने के लिए देते हैं कि काम करो आप, एक ये सपोर्ट एरिया बन चुका है, अब इस सपोर्ट पर आप इस तरह के प्राइस स्ट्रक्चर हमें फाइंड करके दो। ये कोई डबल टॉप और ट्रिपल टॉप नहीं है, जस्ट एक ऐसी लाइन जिस पर मार्केट अच्छी तरह से आपकी रिस्पेक्ट कर रही हो, अच्छी तरह से वहां पर सपोर्ट लिया हुआ हो। इसकी कई सारी टेक्निक्स भी होती हैं जिस टेक्निक से हम लोग ये सारे सपोर्ट एरियाज निकालते हैं। टेक्निक्स नहीं है आपके पास, आप बस अपने मन में ये पिक्चर क्लिक करके रख लो कि हमें किस तरह के प्राइस एक्शंस फाइंड करने हैं। टाइम फ्रेम कुछ भी हो सकता है, five minute, fifteen minutes, one hour, four hour, one day, जितना भी आप, जिस भी टाइम फ्रेम पर आप कंफर्टेबल हो वो टाइम फ्रेम रखो। बट प्राइस एक्शन क्या होना चाहिए कि कोई एक ऐसी लाइन है जहां पर प्राइस बार बार आकर के सपोर्ट ले रहा है या फिर रेजिस्टेंस ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है या फिर रेजिस्टेंस ले रहा है। आप उस एरिया को मार्क करके छोड़ दो। प्राइस जब आपका आपके उस वाले लेवल पर आएगा ना, ये जो डबल टॉप ट्रिपल टॉप होता है ना, ये बाद में समझ में आता है बन जाने के बाद में। पहले ये प्राइस एक्शन आपको समझ में आएंगे, पहले ये प्राइस स्ट्रक्चर आपको दिखेंगे मार्केट के अंदर। बन जाने के बाद में सब बोल देते हैं यहाँ डबल टॉप बना था, यहाँ तो डबल बॉटम बना था। आप मारते हो ट्रेड पचास परसेंट से ज़्यादा, पचास साठ परसेंट से ज़्यादा ट्रेड आपका लॉस में जाता है। डबल टॉप देख करके मारो आप, वो डबल टॉप बाद में समझ में आएगा आपको। इसलिए ज़रूरी है किसी एक प्राइस एक्शन के ऊपर इतनी बुरी तरह से आप प्रैक्टिस कर लो कि अगर वो सामने पड़ा है तो भले ही डबल टॉप बने ट्रिपल टॉप बने में मतलब नहीं है, लेकिन जिस प्राइस एक्शन के ऊपर हमने प्रैक्टिस की हुई है, अगर हमने उसके ऊपर प्रैक्टिस की है तो वो हमारे आंखों के सामने से जाएगा नहीं और हम उसको ट्रेड कर देंगे। अब ये भी नहीं है कि बीस स्टॉक में एट ए टाइम बना बीसों में मार दो। कोई एक स्टॉक है जिसको कि आप ऑब्जर्व कर रहे हो ना, आप उसको देखो। अब हेवेल्स है, हेवेल्स को कल भी हमने ट्रेड किया, इसके अंदर देखिए कितनी ज़्यादा वॉल्यूम आज के अंदर भी आई है। विप्रो सबसे ऊपर बना हुआ है, गैप डाउन हो गया, छोड़ दिया। इसके बाद में ये देखिए कितना बड़ा गैप डाउन हुआ, रिजल्ट आए थे इसके भी, आज गैप डाउन हो गया। अब रिजल्ट ख़राब आए अच्छे हैं, इसके ऊपर प्राइस का जो गैप अप और गैप डाउन है वो डिपेंड नहीं करता। बहुत बार आपने देखा होगा, अपने वीडियोस में भी बताया है कि गलत गलत का मतलब वीक रिजल्ट के बावजूद स्टॉक गेन कर जाता है, पॉजिटिव रिजल्ट के बावजूद स्टॉक गिर जाता है। तो ये मतलब नहीं है इसका कि विप्रो के अंदर अच्छे रिजल्ट्स नहीं आए हैं तो ये स्टॉक अगले दिन गिर ही जाएगा और अगली बार से जिस भी स्टॉक के अंदर आप देखो कि नेगेटिव रिजल्ट है आप शॉर्ट मार दोगे, बहुत बुरी तरह से कंगाल हो जाओगे। ये सब बिल्कुल नहीं करना चाहिए। टेक्निकली देख लेने के बाद में सारी काम हम लोग करेंगे। अब हेवेल्स है, हेवेल्स को समझ में आया ना कि कैसे इसके अंदर परसेंटेज चेंजेस हुए थे। अब इसको हम लोग कर देते हैं ऑफ।
वापस से अपने प्राइस एक्शन पर आते हैं। देखिए सारी लाइन्स है ना, इसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर सिंपल आप एक सपोर्ट एरिया डिफाइन करो, एक ये वाला बना और एक ये वाला। ये एक सपोर्ट एरिया हमने अपना फाइंड कर लिया। मार्केट ने देखिए क्या किया है, आपको देखने से क्या लग रहा है, सिर्फ सिंपल सी चीज़ ये है कि अगर आप चार्ट्स को रोज़ रोज़ देखते हो, आपको देखने से यहाँ पर क्या लग रहा है, क्या हम लोग मान सकते हैं कि प्राइस बार बार हमारा इसी जगह से सपोर्ट ले रहा है, यहाँ से, यहाँ से, फिर से देखिए प्राइस हमारा नीचे गिरा, फिर यहीं से ऊपर उठ करके चला गया और अगेन यहाँ पर है। कल हमने क्या किया कि बारह सौ पचहत्तर रुपये के पास से हमने हेवल्स को शॉर्ट करवाया, इस एरिया से इसके अंदर हमने शॉर्ट के लिए बोल दिया। अब क्योंकि प्राइस स्ट्रक्चर इस तरह के बन रहे हैं कि सपोर्ट पर आने के बाद में मार्केट ने क्या किया है, अपने हाइस को प्रोटेक्ट किया। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देखिए प्राइस ने अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट किया। मॉर्निंग की ये वाली जो कैंडल है अपनी ना, नाइन फिफ्टीन की कैंडल, नाइन फिफ्टीन की कैंडल के लो पर देखिए प्राइस हमारा रुक रहा है और हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है, समझ रहे हैं। और जैसे ही प्राइस ने हमारा मॉर्निंग के इस स्विंग के नीचे मोमेंटम दिखाया, बस चालू हो गया, इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग चालू हो गई। अब ये अगर हम लोग सही हैं तो नाइन फिफ्टीन के ऊपर ये कल के पूरे दिन जाना नहीं चाहिए कल के ट्रेडिंग सेशन में, और हुआ भी ऐसे ही, कल पूरे दिन ये फिर स्टॉक हमारा ऊपर की तरफ नहीं गया, समझ रहे हैं। तो ये तो हुआ कल का मूव और ये कल के लेवल्स थे अपने, और आज भी देखिए कल के लेवल्स के पास ही आपको रिजेक्शंस दिखाई पड़े हैं। लेकिन अब क्योंकि बारह सौ पैंसठ और बारह सौ सत्तर रुपये का ये वाला जो लेवल है अपना, यहाँ से तो हम ट्रेड करेंगे नहीं क्योंकि नाइन फिफ्टीन के तो जस्ट है, हमें क्या मालूम वो गिरेगा या फिर ऊपर की तरफ निकल जाएगा। तो हमने क्या किया, एक स्विंग के बनने का वेट किया यहाँ पर, ये वाला एरिया यहाँ पर जैसे निकला तो बारह सौ पचास पर हमने यहाँ पर एक और ऑर्डर मार दिया अपने छः सौ कुछ क्वांटिटी का, बारह सौ पचास। क्लियर है, यहाँ पर अपना ऑर्डर मार दिया और जो स्टॉप लॉस एरिया वो जस्ट हमने अपने स्विंग पर यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस रख दिया। और अभी का क्या है कि प्रॉफिट्स वगैरह जितने भी ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये के आसपास का अपना प्रॉफिट चल रहा है, हम चाहें तो बुक कर सकते हैं, विच इज़ इनफ, ठीक है, ग्यारह हज़ार रुपये मिल रहे हैं हमको यहाँ पर। लेकिन थोड़ा सा और वेट करेंगे, एक्सपेक्टेशन है अगर एक कैंडल और बन गई तो हो सकता है तेरह चौदह हज़ार रुपये मिल जाए। तो प्राइस स्ट्रक्चर देखने के बाद में और जो स्पाइक्स इसके अंदर आ रही हैं, मे भी हो सकता है स्टॉक हमारा और भी नीचे की तरफ थोड़ा बहुत एक दो कैंडल्स बना दे। चलिए ठीक है, इसके अंदर प्रॉफिट्स वगैरह बुक करके हम आपको इन्फॉर्म, हज़ार दो हज़ार रुपये और मिलेगा तो ले करके निकलने की कोशिश करेंगे, अदरवाइज लगेगा कि नहीं रिवर्स कर रहा है तो फिर यहाँ से एग्जिट मार देंगे। और अब दूसरी बात कि हेवल्स को हमने सिलेक्ट क्यों किया ट्रेड करने के लिए। देखिए चार्ट्स को, वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। हमने भी थोड़े दिन पहले आपको याद होगा एक सिस्टम बताया था कि जब हम लोग अर्निंग रेशियोज यानी रिजल्ट्स डिक्लेयर जब हुए होते हैं उस दिन के लेवल से कैसे हम लोग रेंजेस अपनी मार्क करते हैं और किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। जैसे कि हेवल्स को जब आप देखोगे जो पिछला रिजल्ट इसका निकल के आया था, हमने क्या किया, सिंपल उस एक कैंडल का हाई मार्क कर लिया। प्राइजेस ने जो पिछले दो से तीन महीने में सपोर्ट लिए हैं वो हमारे इस लेवल के पास में, यानी कि जो रिजल्ट जिस दिन डिक्लेयर हुए थे उस दिन की कैंडल के हाई से ही प्राइस हमारा बार बार सपोर्ट ले रहा है। प्राइस जब जब यहाँ गिर रहा है अगेन एंड अगेन प्राइस हमारा यहाँ से सपोर्ट ले रहा है। कल का जो ट्रेडिंग सेशन था प्राइस सेम लेवल पर था और हम इसको एग्जैक्ट वॉच कर रहे थे कि ये स्टॉक हमको एक छोटी सी कंफर्मेशन दे शॉर्ट करने के लिए, तो हम इसको गिरा दें। प्राइस फिर से हमारा सेम कैंडल पर आकर के सपोर्ट लेने लगा। कल हुआ क्या, अभी जैसा हमने बताया था लोअर टाइम फ्रेम के अंदर कि एक 15 मिनट की कैंडल फॉर्म हुई हमारे लेवल के पास में। यहाँ पर इस जगह पर कैसे प्राइस एक्शन बने थे, जैसे कि ये मेरा एक सपोर्ट एरिया और लोअर टाइम फ्रेम पर 15 मिनट की ये कैंडल, प्राइस ने 9:15 के हाई की तरफ मुड़ के भी नहीं देखा और लोस पर यहाँ सपोर्ट फॉर्म करने लग गई थी मार्केट। इस तरह से जैसे ही प्राइस ने हमारे इन स्विंग्स को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, ये गिर गया। सबसे पहली चीज, कल का जो एरिया बना था हमारा वही आज का भी एरिया बना ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। अब दूसरी चीज, लास्ट रिजल्ट जिस दिन डिक्लेयर हुआ था हमारा, यहाँ पर प्राइस आज भी हमारा ट्रेवल कर रहा है, यानी कि कल के ट्रेडिंग सेशन में, और आज के सेशन में प्राइस ने एग्जैक्ट जो ओपनिंग है हमारी इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर आकर के दे दी। अब यही रीजन था कि हैवल्स को हम दो दिन से अपने पास रखे हुए हैं और इसको लगातार ट्रेड कर रहे हैं। पहली चीज़ कि हैवल्स के अंदर न्यूज़ अगर आप देख रहे हो तो आपको मालूम होगा कि हैवल्स के अंदर कुछ बहुत अच्छी खास न्यूज़ नहीं है और प्राइस हमारा धीरे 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 करके फॉल हो रहा है। प्रीवियस रिजल्ट्स के डे के अंदर आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है। कल भी इसने सपोर्ट्स ब्रेक किए और आज भी इसने सपोर्ट ब्रेक किए। तो एक तरह से ये डेली वॉच लिस्ट के अंदर देखिए यहाँ पर ऐड है हमारे पास स्टॉक, अभी हमने आपको दिखाया था ना, ये ऐड है। यहाँ से हमने देखा कि परसेंटेज वगैरह भी इसके अंदर अच्छे खासे चेंज हो रहे हैं, मतलब मूवमेंट ठीक ठाक हो रहे हैं। और आज रही बची कसर वॉल्यूम्स ने पूरी कर दी। कल भी ठीक ठाक आप देखोगे तो कल भी काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम इसके अंदर आई थी, मतलब कि अगर ये वाले जो सेशन है अपना, इस वाले सेशन के बाद से देखिए वॉल्यूम के ब्रेकआउट स्टार्ट हो गए, क्योंकि प्राइस की रेंज कहाँ गई, प्राइस की रेंज देखिए यहाँ पर आ गई है लास्ट मंथ की, यहाँ पर ये वाली देखिए ये कैंडल है ना, यहाँ पर आ गई। अब सारी मार्किंग्स को चलिए एक बार फिर से डिलीट करते हैं और यहाँ पर आप इसे कैंडल को मार्क कर लो। देखिए देखिए मार्केट क्या कर रही है, हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ अपने लेवल्स को मार्क किया और इन लेवल्स के पास से देखिए मार्केट कर क्या रही है। सपोर्ट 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 का area, again support, again support, फिर से सपोर्ट, सपोर्ट का एरिया बन गया। अभी जो स्ट्रक्चर हमने आपको बताया था कि आपको कौन सा स्ट्रक्चर ऐसा है जो कि सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस देता है, मेरे लिए तो ये है, हम तो इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर देते हैं। प्राइस हमारे देखिए जैसे इसने सपोर्ट के नीचे आकर के मूवमेंट शुरू किया, कल से पहले क्या ये गिरा था कभी? यहाँ पर आया ऊपर चला गया, फिर से इसने कोशिश की थी लेकिन तुरंत ही ऊपर चला गया, कोई कंफर्मेशन नहीं। लेकिन कल जिस तरह के स्ट्रक्चर इसने बनाए, बस हो गया, हमारा काम हो गया, हम इसको ट्रेड कर सकते हैं, सिंपली ट्रेड कर सकते हैं। तो ये रीज़न था हैवल्स को सिलेक्ट करके ट्रेड करने का। एनालिसिस हमने आपको बताई दी। कोई इसके अंदर आपको बड़ी एनालिसिस नहीं करनी, सिंपल एनालिसिस। हम क्या करेंगे इसके अंदर, कोई तो कैंडल हम रिलेट नहीं कर रहे हैं ना इसमें, सिर्फ प्रीवियस से जो रिजल्ट निकला है, प्राइस हमारा उस रेंज के अंदर आया, सपोर्ट को ब्रेक की और हमने ट्रेड कर दिया। सिंपल, कुछ भी नहीं किया हमने। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर देखिए प्राइस क्या कर रहा है, हमारे इसी लेवल के पास से ही ये कल भी गिरा था रिट्रेसमेंट का एरिया, आज भी देखिए मार्केट यहीं पर आया है और रिट्रेसमेंट का एरिया भी वही बना है जहाँ पर प्राइस ने सपोर्ट ली, ये, ये वाला एरिया। कुल मिलाकर के सारी चीज़ें जो आज के ट्रेड से हमने, तो कुल मिलाकर के सारी चीज़ें जो कि आज के ट्रेड को एग्जीक्यूट करने से पहले हमने देखी या कल देखी, सारी चीज़ें हमने आपको बता दी। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो से कुछ ना कुछ क्वालिटी नॉलेज आपको मिली होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो उसको लाइक कर दीजिएगा, नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स एंड स्क्वायर ऑफ करके मिलते हैं। ट्रेडर्स अब यहाँ से एग्जिट होते हैं बिकॉज मूव अब ठीक ठाक नहीं लग रहा है, बिकॉज यहाँ पर देखिए ब्लैक कैंडल्स लगातार फॉर्म होती हुई आई थी और यहाँ पर ब्लैक कैंडल का हाई इसने ब्रेक कर दिया है, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो गई हैं और इस वाली कैंडल के ऊपर प्राइस हमारा इस वक्त ट्रेड कर रहा है। तो हो सकता है यहाँ से प्राइस आपको अप साइड का मूव थोड़ी बहुत देर में दिखा दे और अगर प्राइस यहाँ तक भी पहुँचा तो अपना दो तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट कम हो जाएगा। अभी देखिए क्या आ रहा है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर हम लोग चल रहे हैं। तो ठीक है, एक तरह से हैवेल्स का जो मूव है हो चुका आज के लिए, अब ज़्यादा एक्सपेक्ट हम नहीं करेंगे इसके अंदर, सब चुपचाप बाहर निकलते हैं। तो बुक में गए, स्टॉप लॉस ऑर्डर है, इसको करते हैं कैंसिल, वापस पोजीशन बुक, ग्यारह लीजिए, ग्यारह हज़ार हो गया, कम हो गया, दस हज़ार हो गया। ओ ये देखिए क्या हो रहा है, दस हज़ार, दस हज़ार सात सौ, बारह हज़ार, वाह दो हज़ार बढ़ गए, ये <laughs> ग्यारह हज़ार सात सौ, बारह बत्तीस पचहत्तर, ग्यारह हज़ार सात सौ, बारह बत्तीस पचास, बारह बत्तीस साठ, पचास, निकाल दे रहे क्वान्टिटीज, सब निकल रही हैं धीरे धीरे। टू नाइन्टी सिक्स बची हैं, टू नाइन्टी सिक्स, टू नाइन्टी सिक्स, लीजिए सारी पोजीशंस निकल गई। ग्यारह हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये कितने चल रहे थे हम लोग, पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास चल रहे थे प्रॉफिट में, जब ये स्पाइक नीचे की तरफ बनी थी यहाँ तक, सॉरी इवनिंग स्टार। और अगर ये इवनिंग स्टार बना और अगर प्राइस हमारा इस वाली कैंडल के नीचे आकर के ट्रेड करने लगा तो आप देखिएगा फिर ये स्टॉक और बड़ा मूव दिखा देगा, है ना। लेकिन हो चुका, हमने जितना एक्सपेक्ट किया था हमको हमारे सारे टारगेट्स मिल गए और चुपचाप हम बाहर हो गए। ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट है। एंड इस वक्त का जो अपना टाइम चल रहा है ग्यारह पच्चीस के, ग्यारह पच्चीस पर हमारी सारी पोजीशंस ऑफ हो चुकी हैं, तो पूरा दिन पड़ा हुआ आराम से एंजॉय करेंगे। And thanks and we will meet again.